या तो पहले का उनका बयान गलत था या अब का बयान सही है। Nitish कुमार के तमाम अल्टन पल्टन सल्टन को तमाम माफी मांगनी चाहिए।
नमस्कार, आप देख रहे हैं darsh news. मैं हूं दिव्यांशु। मोकामा के पूर्व विधायक bahubali anant singh की रिहाई पर बिहार का सियासी पारा चढ़ा हुआ है। राजनीतिक दलों की अलग-अलग प्रतिक्रियाएं आ रही है। Congress विधायक दल के नेता शकील अहमद खान ने anant singh की रिहाई पर बड़ा बयान दे दिया है। उन्होंने कहा कि anant singh का वो बयान सही है या अब जो उन्होंने वो बयान दे रहे हैं वो सही है। साथ ही उन्होंने Nitish कुमार पर निशाना साधा और उन्होंने कहा कि Nitish कुमार को कोर्ट में जनता के सामने माफी मांगना चाहिए। क्या कुछ कह रहे हैं शकील अहमद खान, हम आपको सुनाते हैं, सुनिए।
मोकामा के पूर्व विधायक anant singh की आज सुबह जेल से रिहाई हो गई, कैसे देखते हैं इसको लेकर? मामला?
कुछ साल पहले anant singh जी को जेल में भेज दिया गया और अनंत जी का मैं उस वक्त का बयान सुन रहा था। वो तो बोलने वाले नेता है, चूकने वाले नेता है नहीं। पूरा बोले थे कि हमको कौन कौन लोग सताया। Nitish जी के ऊपर भी एकदम डायरेक्ट कटाक्ष था, ललन सिंह के ऊपर भी डायरेक्ट कटाक्ष था, किसी किसी को छोड़ा नहीं था उन्होंने। आज फिर देखा कि लोकसभा में एक बैग उनका बयान बदल गया, बोले ना ना वो एकदम सब ठीक ठाक है। तो मैं किसी व्यक्ति विशेष पर जाता नहीं, मैं ये कहता हूं कि जो पहले फंसाया गया था, या तो पहले का उनका बयान गलत था या अब का बयान सही है, दोनों में कोई एक सही और एक गलत बयान है। यह उनको इस आंकड़े में इस, इस तरह से देखना चाहिए। और बिहार सरकार ने अगर उनके साथ गलती की, कोर्ट ने उनको बरी किया, तो कोर्ट से बिहार सरकार को जनता के सामने माफी मांगनी चाहिए। Nitish कुमार के तमाम अल्टन पल्टन सल्टन को तमाम माफी मांगनी चाहिए। अब किसी एक व्यक्ति को पकड़ करके आप उसको मुर्गा बना देंगे तो उससे तो काम चलने वाला है नहीं। तो इसलिए ये जो मैं न फंसाता हूं, न मैं निकालता हूं, न निकलवाता हूं, ये सब मिसदाक बेकार की बातें हैं, इसका कोई मतलब नहीं है, ये जुमला है और कुछ नहीं है।
शकील अहमद खान को किस तरीके से anant singh की रिहाई पर उन्होंने Nitish कुमार को कटघरे में खड़ा किया है, Nitish सरकार को कटघरे में खड़ा किया है। उन्होंने कहा कि किस तरीके से anant singh, अ, जब जेल जा रहे थे, जब, अ, उनको सजा हो गई थी, तब उन्होंने किस तरीके से हमला बोला था Nitish पर। वो तो चुप बैठने वाले नेताओं में से नहीं है। खुले तौर पर उन्होंने Nitish कुमार को लेकर कहा था कि किस तरीके से उन्हें सताया जा रहा है। साथ ही ललन सिंह को लेकर भी उन्होंने कहा था। लेकिन जब वो पैरोल पर बाहर आए तो उन्होंने अपना बयान बदल लिया। अब वो बयान सही है या ये वाला बयान सही है, तो, अ, निशाना साधा है शकील अहमद खान ने सीधा-सीधा Nitish सरकार पर। फिलहाल के लिए इतना ही। तमाम अपडेट्स आपको देते रहेंगे, बने रहें darsh news के साथ।